नमस्कार, truth of astro life YouTube channel में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज के वीडियो में बात करेंगे 2021 के विवाह मुहूर्त के बारे में। पिछले वीडियो में मैंने अप्रैल के सभी मुहूर्त बता दिए हैं, आप उस वीडियो को अवश्य देखें। और आज के वीडियो में मई और जून के विवाह मुहूर्त के बारे में बात करेंगे। आप अगर हमारे चैनल के ऊपर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हमारे इस यूट्यूब चैनल के ऊपर ज्योतिष, वास्तु एवं प्रत्येक वर्ष के शुभ मुहूर्त का ज्ञान प्राप्त होगा। विवाह के लिए कौन सा दिन, तिथि, नक्षत्र शुभ है, राशि के अनुसार विवाह के लिए मुहूर्त का चयन कैसे करें, इन सब के ऊपर वीडियो बना हुआ है जो आपको प्लेलिस्ट या आई बटन में मिल जाएगा, उस वीडियो को भी आप अवश्य देखें। तो आइए 2021 के मई और जून के विवाह मुहूर्त के बारे में जानते हैं। विवाह के लिए कौन सा लग्न शुभ है, पिछले वीडियो में बताया गया है, आप उस वीडियो को अवश्य देखें। वैशाख कृष्ण पक्ष एक मई पंचमी तिथि, दिन है शनिवार और विवाह नक्षत्र मूल जो दिन में तीन बजकर दस मिनट तक है। कन्या, वृष और मकर ये मुहूर्त इन राशि वालों के लिए शुभ नहीं है। दो मई षष्ठी, दिन है रविवार, विवाह नक्षत्र उत्तराषाढ़ा जो दिन में दो बजकर दो मिनट के बाद से प्रारंभ हो रहा है और रात्रि में आठ बजे से भद्रा प्रारंभ हो रहा है जो प्रातः सात बजकर सोलह मिनट तक है। तो दिन में दो बजे से रात्रि आठ बजे के मध्य ही समय का चयन करें। तुला, मिथुन और कुंभ राशि वालों के लिए ये मुहूर्त शुभ नहीं है। तीन मई सप्तमी सोमवार, विवाह नक्षत्र उत्तराषाढ़ा जो दिन में एक बजकर सत्रह मिनट तक है। ये मुहूर्त भी तुला, मिथुन और कुंभ राशि वालों के लिए शुभ नहीं है। सात मई एकादशी शुक्रवार, विवाह नक्षत्र उत्तरा भाद्रपद जो दिन में ढाई बजे के बाद से प्रारंभ हो रहा है। धनु, सिंह और मेष राशि वालों के लिए ये मुहूर्त शुभ नहीं है।
आठ मई द्वादशी शनिवार, उत्तरा भाद्रपद उपरांत रेवती, दोनों ही नक्षत्र विवाह नक्षत्र है और ये मुहूर्त भी धनु, सिंह और मेष राशि वालों के लिए शुभ नहीं है। वैशाख शुक्ल पक्ष बारह मई प्रतिपदा बुधवार और विवाह नक्षत्र रोहिणी, जो रात्रि में एक बजकर तीस मिनट के बाद से प्रारंभ हो रहा है। तुला राशि वालों के लिए ये मुहूर्त शुभ नहीं है। तेरह मई द्वितीया गुरुवार, रोहिणी उपरांत मृगशिरा, ये दोनों ही नक्षत्र विवाह नक्षत्र है। ये मुहूर्त भी तुला राशि वालों के लिए शुभ नहीं है। चौदह मई तृतीया, यानी इस दिन अक्षय तृतीया है। दिन है शुक्रवार, मृगशिरा नक्षत्र यानी विवाह नक्षत्र मृगशिरा दिन रात है और मीन, वृश्चिक और कर्क राशि वालों के लिए ये मुहूर्त शुभ नहीं है। उन्नीस मई सप्तमी बुधवार, विवाह नक्षत्र मघा, जो दिन में ग्यारह बजकर सात मिनट के बाद से प्रारंभ हो रहा है। रात्रि सात बजकर दस मिनट तक भद्रा है। भद्रा के बाद ही विवाह के शुभ समय का चयन करें। बीस मई अष्टमी गुरुवार, विवाह नक्षत्र मघा, जो दिन में ग्यारह बजकर सात मिनट तक है। ये दोनों ही मुहूर्त वृष, मकर और कन्या राशि वालों के लिए शुभ नहीं है। इक्कीस मई नवमी उपरांत दसवीं, दिन है शुक्रवार, विवाह नक्षत्र उत्तरा फाल्गुनी, जो दिन में दस बजकर छत्तीस मिनट के बाद से प्रारंभ हो रहा है। मिथुन, कुंभ और तुला तुला राशि वालों के लिए ये मुहूर्त शुभ नहीं है। बाईस मई एकादशी शनिवार, उत्तरा फाल्गुनी उपरांत हस्त नक्षत्र है। ये दोनों ही नक्षत्र विवाह के नक्षत्र हैं। ये मुहूर्त मिथुन, कुंभ और तुला राशि वालों के लिए शुभ नहीं है। चौबीस मई त्रयोदशी, दिन है सोमवार, विवाह नक्षत्र स्वाति, जो प्रातः सात बजकर पंद्रह मिनट के बाद से प्रारंभ हो रहा है, जो दिन रात है। कर्क, मीन और वृश्चिक राशि वालों के लिए ये मुहूर्त शुभ नहीं है। छब्बीस मई पूर्णिमा तिथि है, दिन है बुधवार, विवाह नक्षत्र अनुराधा, जो रात्रि में दो बजकर बीस मिनट तक है। सिंह, मेष और धनु राशि वालों के लिए ये मुहूर्त शुभ नहीं है।
ज्येष्ठ मास कृष्ण पक्ष, सत्ताईस मई, प्रतिपदा, दिन है गुरुवार, विवाह नक्षत्र मूल, जो रात्रि में बारह पैंतालीस के बाद से प्रारंभ हो रहा है। ये मुहूर्त वृष, कन्या और मकर राशि वालों के लिए शुभ नहीं है। अट्ठाईस मई द्वितीया, दिन है शुक्रवार और विवाह नक्षत्र मूल, जो रात्रि में ग्यारह बजकर बीस मिनट तक है। ये मुहूर्त भी कन्या, वृषभ और मकर राशि वालों के लिए शुभ नहीं है। उनतीस मई तृतीया, दिन है शनिवार, विवाह नक्षत्र उत्तराषाढ़ा, जो रात्रि में दस बजकर दस मिनट के बाद से प्रारंभ हो रहा है। तुला, मिथुन और कुंभ राशि वालों के लिए ये मुहूर्त शुभ नहीं है। तीस मई चतुर्थी रविवार, विवाह नक्षत्र उत्तराषाढ़ा, जो रात्रि में नौ बजकर बीस मिनट तक है। ये मुहूर्त भी तुला, मिथुन और कुंभ राशि वालों के लिए शुभ नहीं है। अब जून का मुहूर्त है ज्येष्ठ कृष्ण पक्ष, तीन जून नवमी तिथि, दिन है गुरुवार, विवाह नक्षत्र उत्तरा भाद्रपद, जो रात्रि में दस बजकर दस मिनट के बाद से प्रारंभ हो रहा है और रात्रि में बारह बजकर छब्बीस मिनट से मृत्युवान प्रारंभ हो रहा है। तो दस से बारह ही शुभ समय है। पाँच जून दसवीं तिथि शनिवार, विवाह नक्षत्र रेवती, जो रात्रि में एक बजकर तीस मिनट तक है। मकर, कन्या और वृषभ राशि वालों के लिए ये मुहूर्त शुभ नहीं है। ज्येष्ठ मास शुक्ल पक्ष, ग्यारह जून प्रतिपदा तिथि है, दिन है शुक्रवार और विवाह नक्षत्र मृगशिरा, जो दिन में एक बजकर पैंतालीस मिनट तक है। मीन, वृश्चिक और कर्क राशि वालों के लिए ये मुहूर्त शुभ नहीं है। पंद्रह जून पंचमी तिथि, दिन है मंगलवार और विवाह नक्षत्र मघा, जो सायं सात बजे के बाद से प्रारंभ हो रहा है और वृषभ, मकर और कन्या राशि वालों के लिए यह मुहूर्त शुभ नहीं है। सोलह जून षष्ठी, दिन है बुधवार और विवाह नक्षत्र मघा, जो सायं सात बजे तक है। ये मुहूर्त भी वृषभ, मकर और कन्या राशि वालों के लिए शुभ नहीं है। अठारह जून अष्टमी तिथि, दिन है शुक्रवार, उत्तरा फाल्गुनी उपरांत हस्त, ये दोनों ही नक्षत्र विवाह नक्षत्र है। मिथुन, कुंभ और तुला राशि वालों के लिए ये मुहूर्त शुभ नहीं है।
उन्नीस जून नवमी तिथि, दिन है शनिवार, विवाह नक्षत्र हस्त, जो सायं में चार बजकर पचास मिनट तक है। ये मुहूर्त भी मिथुन, कुंभ और तुला राशि वालों के लिए शुभ नहीं है। बीस जून दसवीं तिथि, दिन है रविवार, विवाह नक्षत्र स्वाति, जो दिन में तीन बजकर सत्ताईस मिनट के बाद से प्रारंभ हो रहा है। कर्क, मीन और वृश्चिक राशि वालों के लिए ये मुहूर्त शुभ नहीं है। बाईस जून द्वादशी उपरांत त्रयोदशी, दिन है मंगलवार और विवाह नक्षत्र अनुराधा, जो दिन में बारह बजकर सोलह मिनट के बाद से प्रारंभ हो रहा है। सिंह, मेष और धनु, इन राशि वालों के लिए ये मुहूर्त शुभ नहीं है। तेईस जून चतुर्दशी तिथि, दिन है बुधवार, विवाह नक्षत्र अनुराधा, जो दिन में दस बजकर पैंतीस मिनट तक है। ये मुहूर्त भी सिंह, मेष और धनु राशि वालों के लिए शुभ नहीं है। छब्बीस जून द्वितीया तिथि, आषाढ़ मास कृष्ण पक्ष, दिन है शनिवार, विवाह नक्षत्र उत्तराषाढ़ा, जो प्रातः छः बजकर बीस मिनट के बाद से प्रारंभ हो जा रहा है। दिन रात विवाह का नक्षत्र है। तुला, मिथुन और कुंभ राशि वालों के लिए ये मुहूर्त शुभ नहीं है। ये 2021 के मई और जून के विवाह मुहूर्त हैं, जिसे मैंने आप लोगों को बताया। आगे के वीडियो में जुलाई के शुभ मुहूर्त के बारे में बात करेंगे। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।